हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का share market report YouTube channel पर। दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं उन 10 कंपनियों के बारे में जिन्होंने या तो अपने शेयर का स्प्लिट करने या फिर अपने शेयर के ऊपर बोनस देने का अनाउंसमेंट किया है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, पहली जो कंपनी है उसका नाम है G M Beverages Limited. फिलहाल जो कंपनी का शेयर प्राइस है ये seven hundred fifty nine rupees fifty five पैसा है। कंपनी ने वन बाय फोर के रेशो के अंदर बोनस देने का अनाउंसमेंट किया है, यानी कि जिस किसी के पास भी इस कंपनी के चार शेयर होंगे उसे एक और शेयर एज ए बोनस मिल जाएगा और टोटल नंबर ऑफ शेयर जो है यहाँ पे पाँच हो जाएंगे और कंपनी के जो शेयर का प्राइस है उसी हिसाब से एडजस्ट हो जाएगा। कंपनी ने ये अनाउंसमेंट 4 अप्रैल 2024 को किया था और फिलहाल कंपनी ने अभी तक इसके record date के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी है। अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर 36% का रिटर्न दिया है। लास्ट के सिक्स मंथ में कंपनी ने माइनस फोर परसेंट का रिटर्न दिया है और लास्ट के वन मंथ में कंपनी ने 22% का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Grauer And Weil India Limited. फिलहाल जो कंपनी का शेयर प्राइस है ये one hundred ninety seven rupees ninety पैसे का है। कंपनी ने वन बाय वन के रेशो के अंदर बोनस देने का अनाउंसमेंट किया है। यह अनाउंसमेंट कंपनी ने 26 फरवरी 2024 को किया था और इसकी जो record date रखी गई है वो 10 अप्रैल 2024 की है। अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर 91% का रिटर्न दिया है। लास्ट के सिक्स मंथ में कंपनी ने 62% का रिटर्न दिया है और लास्ट के वन मंथ में कंपनी ने अपने निवेशकों को 8% का रिटर्न दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Kamdhenu Ventures Limited. फिलहाल जो कंपनी का शेयर प्राइस है ये वन हंड्रेड नाइन्टी रुपी फिफ्टी पैसे है। कंपनी ने वन बाय फाइव के रेशो के अंदर अपने शेयर का स्प्लिट करने का अनाउंसमेंट किया है, यानी कि जिस किसी के पास भी इस कंपनी के एक शेयर होंगे उसे एक शेयर के बदले में कंपनी जो है पांच शेयर दे देगी। ये अनाउंसमेंट कंपनी ने 3 अप्रैल 2024 को किया था और अभी तक इसके record date के बारे में कंपनी ने कोई भी जानकारी नहीं दी है। अगर दोस्तों बात करें हम कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल में 69% का रिटर्न दिया है। लास्ट के सिक्स मंथ में कंपनी ने 24% का रिटर्न दिया है और लास्ट के वन मंथ में कंपनी ने 0.21% का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Naapbooks Ltd. फिलहाल जो कंपनी का शेयर प्राइस है ये two hundred thirty one rupees fifty पैसे है। कंपनी ने टू बाय वन के रेशो के अंदर बोनस देने का अनाउंसमेंट किया है। यह अनाउंसमेंट कंपनी ने 7 मार्च 2024 को किया था और इसकी जो record date है ये 19 अप्रैल 2024 है।
अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल में 212% का रिटर्न दिया है। लास्ट के सिक्स मंथ में कंपनी ने 122% का रिटर्न दिया है और लास्ट के वन मंथ में कंपनी ने माइनस फोर परसेंट का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Promax Power Ltd. फिलहाल जो कंपनी का शेयर प्राइस है one hundred thirty five rupees eighty पैसा है। कंपनी ने वन बाय वन के रेशो के अंदर बोनस देने का अनाउंसमेंट किया है। यह अनाउंसमेंट कंपनी ने 20 फरवरी 2024 को किया था और इसकी जो record date है ये 9 अप्रैल 2024 की है। अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर 198% का रिटर्न दिया है। पिछले छः महीने में कंपनी ने 172% का रिटर्न दिया है और लास्ट के वन मंथ में कंपनी ने अपने निवेशकों को माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन सेवन परसेंट का रिटर्न दिया है। हम दोस्तों आपको अगली कंपनी का नाम बताएं उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम Share Market Report है, अगर आपने इसे यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी के अभी यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बगल में जो बेल का आइकन है इसको ज़रूर प्रेस कर लें। अगली कंपनी का नाम है Pulsar International Ltd. फिलहाल जो कंपनी का शेयर प्राइस है एटी सेवन रुपीज़ थर्टी सिक्स पैसा है। कंपनी ने वन बाय टेन के रेशो के अंदर अपने शेयर का स्प्लिट करने का अनाउंसमेंट किया है। यह अनाउंसमेंट कंपनी ने 9 फरवरी 2024 को किया था और इसकी जो record date है ये 19 अप्रैल 2024 की है। अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर 52% का रिटर्न दिया है। लास्ट के सिक्स मंथ में कंपनी ने 23% का रिटर्न दिया है और लास्ट के वन मंथ में कंपनी ने अपने निवेशकों को 5.89% का रिटर्न दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Som Distilleries And Beverages Ltd. फिलहाल जो कंपनी का शेयर प्राइस है ये थ्री हंड्रेड सिक्स रुपीज़ एटी पैसा है। कंपनी ने टू बाय फाइव के रेशो के अंदर अपने शेयर का स्प्लिट करने का अनाउंसमेंट किया है। ये अनाउंसमेंट कंपनी ने 2 अप्रैल 2024 को किया था और इसकी record date के बारे में कंपनी ने अभी कोई भी जानकारी नहीं दी है। अगर दोस्तों हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर 109% का रिटर्न दिया है। लास्ट के सिक्स मंथ में कंपनी ने माइनस सिक्सटीन परसेंट का रिटर्न दिया है और लास्ट के वन मंथ में कंपनी ने अपने निवेशकों को 17% का रिटर्न दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Sprayking Ltd. फिलहाल जो कंपनी का शेयर प्राइस है ये two hundred twenty five rupees twenty पैसा है और कंपनी ने टू बाय टेन के रेशो के अंदर अपने शेयर का स्प्लिट करने का अनाउंसमेंट किया है। यह अनाउंसमेंट कंपनी ने 26 फरवरी 2024 को किया था और इसकी जो record date है ये 12 अप्रैल 2024 की रखी गई है। अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर 184% का रिटर्न दिया है। लास्ट के सिक्स मंथ में कंपनी ने 25% का रिटर्न दिया है और लास्ट के वन मंथ में कंपनी ने अपने निवेशकों को माइनस वन परसेंट का रिटर्न दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Suratwwala Business Group Limited. फिलहाल कंपनी का करंट शेयर प्राइस nine hundred twenty five rupees fifty पैसा है। कंपनी ने वन बाय टेन के रेशो के अंदर शेयर का स्प्लिट करने का अनाउंसमेंट किया है। यह अनाउंसमेंट कंपनी ने 7 नवंबर 2023 को किया था और इसकी जो record date है ये 18 अप्रैल 2024 की है। अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर 384% का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। लास्ट के सिक्स मंथ में कंपनी ने 145% का रिटर्न दिया है और लास्ट के वन मंथ में कंपनी ने अपने निवेशकों को 10% का रिटर्न दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Veljan Denison Limited. फिलहाल जो कंपनी का शेयर प्राइस है ये three thousand seven hundred fifteen rupees और फाइव पैसा है। कंपनी ने वन बाय वन के रेशियो के अंदर बोनस देने का अनाउंसमेंट किया है। यह अनाउंसमेंट कंपनी ने 30 मार्च 2024 को किया था और अभी तक कंपनी ने इसके record date के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी है। अगर हम बात करें दोस्तों कंपनी की परफॉर्मेंस की तो आप देख सकते हैं कि पिछले एक साल में कंपनी ने 194% का रिटर्न दिया है। पिछले छः महीने में कंपनी ने 83% का रिटर्न दिया है और लास्ट के वन मंथ में कंपनी ने अपने निवेशकों को 61% का रिटर्न दिया है। दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारी आपने ऐसी भी कंपनियां देखी जिनके record date के बारे में अभी हमारे पास में कोई भी जानकारी अवेलेबल नहीं है। तो जैसे ही वो कंपनी अपने record date के बारे में इंफॉर्मेशन देगी तो हम लोग हमारे Instagram पेज के ऊपर अपडेट कर देंगे। तो अगर आप लोग चाहें तो हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। दोस्तों, अभी आपने यहाँ पे उन 10 कंपनियों के नाम देखे जो कि या तो अपने शेयर का स्प्लिट करने वाली है या फिर शेयर के ऊपर बोनस देने जा रही है। आप लोग मुझे कमेंट करके ये बताइए कि इन 10 कंपनियों में से आपके पास में किस कंपनी का शेयर फिलहाल है। और दोस्तों, आप लोग किसी भी तरह का निवेश करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर ले लीजिएगा और ख़ुद भी एक बार डिटेल में अच्छे तरीके से रिसर्च और स्टडी जरूर कर लीजिएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक करिए। इसके साथ ही आपके अपने YouTube channel share market report को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। मैं आपसे बहुत जल्दी मिलूंगा एक और नई वीडियो में। जब तक के लिए टाटा, बाय बाय।